stock market में जॉब लेने के लिए जो प्रॉपर एलिजिबिलिटी होनी चाहिए वो ये है, आपके पास में ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, NISM सर्टिफिकेशंस आपके पास में होने चाहिए और वर्क एक्सपीरियंस आपके पास में होने चाहिए। ये तीनों चीज़ अगर आपके पास में है तो ईजिली आप stock market में जॉब ले सकते हो। एक फ्रेशर बंदे के पास ग्रेजुएशन की डिग्री तो होती है, NISM का सर्टिफिकेशन भी उसके पास में होता है, बट उसके पास में वर्क एक्सपीरियंस नहीं होता है। बट stock market की हर बड़ी कंपनी ये बोलती है कि हमें एक्सपीरियंस बंदे ही चाहिए। अब यहाँ पर एक फ्रेशर बंदा फंस जाता है। यूजुअली stock market में जो बड़ी कंपनी है वो हमेशा यही बोलेंगी कि हमें एक्सपीरियंस बंदे ही चाहिए। बट stock market में कई कंपनी ऐसी है जो छोटी कंपनी है, जो अनरेप्यूटेड कंपनी है, कई फ्रेंचाइजीज है stock market में, स्टॉक ब्रोकर की कई फ्रेंचाइजीज है, वहाँ पर फ्रेशर बंदे भी जा सकते हैं, फ्रेशर बंदों को भी वो लोग हायर कर लेते हैं। तो आप अगर फ्रेशर हो, आपको जॉब लेने में अगर दिक्कत हो रही है एक्सपीरियंस के वजह से, तो आप अप्रोच करो सब ब्रोकर के ऑफिस में, छोटी कंपनी में, अनरेप्यूटेड कंपनी में, वहाँ पे एज ए फ्रेशर आपको जॉब मिल जाएगा। नो डाउट छोटी कंपनी में आप जाओगे तो वहाँ पे बड़ी कंपनी के मुकाबले आपको सैलरी कम मिलेंगी, बट वहाँ से आप अपने करियर की शुरुआत कर सकते हो, वहाँ पे आप एक्सपीरियंस ले सकते हो। उस एक्सपीरियंस के बेस पे फिर आगे जाके आप बड़ी कंपनी में भी जॉब ज्वाइन कर सकते हो और अपनी सैलरी को बढ़ा सकते हो। अगर आप फ्रेशर हो तो आपको डायरेक्टली कंपनी में अप्रोच करना पड़ेगा जॉब के लिए। आप कॉल करके पूछिए उनसे कि वहाँ पर वैकेंसी है क्या, या फिर डायरेक्टली उनके ऑफिस में भी आप विजिट कर सकते हो। इस तरीके से जॉब आपको ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि कहीं पर ऐसी कोई वैकेंसी पब्लिश नहीं होगी या नौकरी ऐप पर या फिर ऑनलाइन कहीं पर एक फ्रेशर बंदे के लिए जनरली वैकेंसी पब्लिश नहीं होती है। खुद से जाकर ही आपको वहाँ पे पूछना पड़ेगा। आप दस जगह पे अगर फ़ोन करोगे, दस ब्रोकर ब्रोकिंग के ऑफिस में, तो कोई ना कोई आपको इंटरव्यू के लिए ज़रूर बुला लेगा। इस तरीके से आप जॉब ले सकते हो। आप इंटर्नशिप भी कर सकते हो। इंटर्नशिप आप बड़ी कंपनी में भी कर सकते हो। छः महीने से लेके एक साल तक आप यहाँ पर इंटर्नशिप करो। इंटर्नशिप में आपको सैलरी नहीं मिलेगी या फिर बहुत कम मिलेंगी, ठीक है, बट वो जो एक्सपीरियंस रहेगा उसी एक्सपीरियंस के बेसिस पर आप सेम कंपनी में इंटरव्यू देकर, आगे जाके इंटरव्यू देकर एक्चुअल जॉब ले सकते हो, या फिर दूसरी कंपनी में भी जॉब के लिए आप ट्राई कर सकते हो। इंटर्नशिप के लिए आप लिंक्डइन या फिर नौकरी ऐप यहाँ पर जाके अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर आपको इंटर्नशिप के वैकेंसीज दिखाई देंगी। तो आप एज ए फ्रेशर इंटरव्यू देने के लिए जाओगे तो वो लोग आपका stock market का नॉलेज टेस्ट करेंगे। वो ये देखेंगे कि आपको stock market का कितना नॉलेज है। आप फ्रेशर हो तो प्रीवियस जॉब के बारे में तो वो पूछेंगे नहीं, वो सिर्फ stock market का नॉलेज टेस्ट करना चाहेंगे कि stock market के बारे में आपको कितना पता है। stock market का नॉलेज बढ़ाने के लिए आप क्या करिए, आप पहले अपना डीमैट अकाउंट ओपन करिए। डीमैट अकाउंट ओपन करके वहाँ पे आप ट्रेड लो, ठीक है, ट्रेड लो। ट्रेड लो मतलब शेयर को खरीदो, शेयर को बेचो, ठीक है। इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। अब ये आपको सीखने के पर्पज से करना है, बहुत ज़्यादा पैसा वहाँ पे आपको लगा नहीं देना है, ठीक है। बहुत कम पैसा, मामूली पाँच सौ हज़ार रुपये भी आप लगा सकते हो, ठीक है। उतने पैसे लगा कर आप शेयर को खरीद के देखो, बेच के देखो, आपको बहुत कुछ वहाँ पे सीखने को मिलेगा किस तरीके से शेयर के प्राइसेस चेंज होते हैं, शेयर बाय होने के बाद कितने दिनों के बाद वो हमारे डीमैट अकाउंट में आता है, कैसे वो हमारे डीमैट अकाउंट से फिर निकलता है, कौन कौन से चार्जेस लगते हैं, बहुत कुछ पूरा वर्किंग जो रहेगा, पूरा फंक्शन जो रहेगा stock market का, वो हमें समझने को मिलता है।
और जब हमारे पैसे लगे हुए होते हैं, भले ही पाँच सौ हज़ार रुपये लगे एक फ्रेशर के लिए, एक स्टूडेंट के लिए पाँच सौ हज़ार रुपये भी मायने रखते हैं, तो वो काफ़ी वहाँ पे इन्वॉल्व होकर सारी चीज़ें प्रैक्टिकल लेवल पर समझने और सीखने की कोशिश करता है। तो बहुत कुछ हमें सीखने को मिलता है। तो यह बेहतर तरीका है stock market को समझने और सीखने का प्रैक्टिकल लेवल पर। अलावा आप बिजनेस न्यूज़ चैनल देखिए, वहाँ पर आप ये देखिए कि कौन से न्यूज़ का stock market पे क्या इंपैक्ट हो रहा है। अलग अलग तरीके की न्यूज़ आती है, हर दो महीने में एक बार आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी आती है, stock market पर उसका इम्पैक्ट होता है। अभी इलेक्शन आ रहे हैं, लोकसभा के इलेक्शन, उसका stock market पे इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा कई कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट आते हैं, हर तीन महीने में कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट आता है, उस पर उस पर्टिकुलर कंपनी पे असर होता है। ग्लोबल अमेरिका में कोई न्यूज़ आई, उसका हमारे इंडियन stock market में इम्पैक्ट होता है। फिर उसके अंदर बजट, हर साल बजट आता है, बजट से stock market में इम्पैक्ट होता है। इसके अलावा कई और सारी ऐसी न्यूज़ होती है, कई नंबर्स आते हैं, ठीक है, उससे stock market में इम्पैक्ट होता है। तो आप ये देखिए कि कौन से न्यूज़ का stock market पे क्या इम्पैक्ट हो रहा है, ठीक है, इंटरेस्ट रेट से क्या होता है। तो बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी। तो आप लगातार बिजनेस न्यूज़ चैनल देखते रहिए, वहाँ से आपको सीखने को मिलेगा। सारी चीज़ें आप जॉब में जाने के पहले करिए, ताकि जब आप जॉब में जाओ, इंटरव्यू के लिए जाओ, तो ये सारी चीज़ों से आप अवेयर हो। बहुत कुछ जब आप इंटरव्यू दोगे तो आप वहाँ पे पता चल जाएगा इंटरव्यूअर को कि आपको stock market के बारे में काफ़ी कुछ पता है, प्रैक्टिकल लेवल पर भी आपको चीज़ें पता है, क्योंकि आपने ट्रेनिंग कर चुके हो। बिजनेस न्यूज़ चैनल देख के आपने काफ़ी अपना नॉलेज बढ़ा लिया है। तो ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। एक इंटरव्यूअर वही देखता है कि इस पर्टिकुलर बंदे को नॉलेज कितना है, क्योंकि आगे जाके आप वो जॉब जब करोगे तो एक नॉलेज ही रहेगा जो आपको क्लाइंट को शेयर करना पड़ता है। ये industry नॉलेज वाली industry है, यहाँ पे जितना ज़्यादा नॉलेज रहेगा उतना ज़्यादा आप यहाँ पे आगे जा सकोगे। फील्ड में शुरुआत आपकी एंट्री लेवल जॉब से होती है, जैसे कि इक्विटी डीलर का जॉब, रिलेशनशिप मैनेजर का जॉब, ये एंट्री लेवल के जॉब होते हैं इस फील्ड में। फिर आगे जाके अगर आप यहाँ पे अच्छा परफॉर्म करते हो as a equity dealer, as a relationship manager अच्छा परफॉर्म करते हो, अच्छा रेवेन्यू कंपनी को बना के देते हो, तो फिर आप उसी कंपनी में ब्रांच मैनेजर की पोजीशन भी हासिल कर सकते हो। फिर ब्रांच मैनेजर जब आप बनोगे तो ये लोग इक्विटी डीलर और रिलेशनशिप मैनेजर आपके अंडर काम करेंगे, आप इनको लीड करोगे। फिर ब्रांच मैनेजर के बाद में आप रीजनल मैनेजर भी बन सकते हो। रीजनल मैनेजर आप बनोगे तो ब्रांच मैनेजर आपके अंडर काम करेंगे, ये तो आपको पता ही है। स्टेट लेवल के मैनेजर फिर आगे जाके आप बन सकते हो, नेशनल हेड तक आप जा सकते हो। जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे आपकी सैलरी भी बढ़ती चले जाएंगी। तो इसी फील्ड में इस तरीके से आप बेहतरीन तरीके से करियर बना सकते हो। इसमें टारगेट्स होते हैं, बट अगर आप टारगेट मीट करते हो तो कंपनी आपको इंसेंटिव देती है सैलरी के अलावा। फॉर एग्जाम्पल आपकी सैलरी मान लो पच्चीस हज़ार रुपये per month as a equity dealer या फिर एज ए रिलेशनशिप मैनेजर, एक एंट्री लेवल जॉब की मैं बात कर रहा हूँ, और आपका जो टारगेट कंपनी ने दी है वो है फोर एक्स। फोर एक्स मतलब आपका जो भी मंथली सैलरी है उसका चार गुना। चार गुना कितना होता है? एक लाख रुपए। तो महीने का आपको एक लाख रुपए का रेवेन्यू जनरेट करना है ब्रोकरेज के माध्यम से या फिर अदर प्रोडक्ट के माध्यम से, ये आपको एक लाख रुपए महीने का रेवेन्यू बनाना है।
तो आफ्टर फोर एक्स एक लाख रुपए के ऊपर जो भी आप रेवेन्यू बनाओगे कंपनी उस पर आपको ट्वेंटी परसेंट इंसेंटिव्स देंगी, ठीक है। अब ये मैं एक एग्जांपल के तौर पे ये बता रहा हूँ, ठीक है। कंपनी, हर कंपनी का क्राइटेरिया ये नहीं रहेगा, हर कंपनी का क्राइटेरिया अलग अलग होता है, वो डिपेंड करता है कंपनी की पॉलिसी पे, ठीक है। तो मान लो यहाँ पे कंपनी बोल रही है कि हम ट्वेंटी परसेंट आपको इंसेंटिव देंगे आफ्टर फोर एक्स, तो एक लाख के ऊपर जो भी रेवेन्यू करेंगे उस पर ट्वेंटी परसेंट कमीशन हम देंगे। तो मान लो आपने महीने का दो लाख रुपए का रेवेन्यू किया, तो एक दो लाख रुपए किया मतलब एक लाख के ऊपर आपने कितना किया, एक लाख, तो एक लाख पे ट्वेंटी परसेंट आपको रेवेन्यू मिलेगा, मतलब बीस हज़ार रुपये आपको इंसेंटिव्स मिलेगा, बीस हज़ार रुपये आपको इंसेंटिव्स मिलेगा। और सैलरी तो आपकी अलग है, जो पच्चीस हज़ार रुपये है वो सैलरी अलग मिलेंगी, तो टोटल टेक होम सैलरी आपकी हो जाएंगी पैंतालीस हज़ार रुपये। तो इस तरीके से आप अपनी सैलरी से, कई कई डीलर तो इसमें ऐसे हैं उनकी जितनी सैलरी नहीं होती है, सैलरी पच्चीस हज़ार है, बट वो इंसेंटिव से चालीस चालीस हज़ार बना रहे हैं। कई कई डीलर ऐसे हैं जो अपनी सैलरी से ज़्यादा इंसेंटिव के रूप में पैसा घर लेके जाते हैं। बट उसके लिए क्या है कि आपको अपना क्लाइंट बेस अच्छा बनाना पड़ेगा। जितने ज़्यादा आपके क्लाइंट रहेंगे, आपसे कनेक्टेड क्लाइंट रहेंगे, उनको आप बोलोगे शेयर खरीदने के लिए, आपके कहने पे वो शेयर खरीदेंगे, बेचेंगे, तो उस तरीके से आप अपना रेवेन्यू अच्छे से बढ़ा सकते हो। अपना डिपार्टमेंट भी चेंज कर सकते हो, आप रिसर्च एनालिस्ट भी बन सकते हो, फंड मैनेजर बन सकते हो, इन्वेस्टमेंट बैंकर बन सकते हो, बट ये कैटेगरी अलग हो जाती है, ठीक है। आप जो अभी इक्विटी में काम कर रहे थे, मैंने जो अभी अभी तक बताया, वो उसके अलावा ये कैटेगरी अलग है। रिसर्च एनालिस्ट अगर आपको बनना है तो इसके लिए आपको थोड़ा एजुकेशन और क्वालिफिकेशन जो है अपना उसको बढ़ाना पड़ेगा। सिर्फ ग्रेजुएशन से काम नहीं चलेगा। फंड मैनेजर, इन्वेस्टमेंट बैंकर, इसके लिए आपको अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन बढ़ाना पड़ेगा। इसके लिए अलग से NISM की एग्जाम्स होती है, ठीक है। इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अलग होता है। ये तीनों टॉपिक पर मेरे चैनल पर अलग से वीडियो मिल जाएंगे। Research analyst, fund manager, investment banker, मेरे चैनल पर अलग से आपको वीडियो मिल जाएंगे कैसे आप यहाँ पर जा सकते हो। तो अगर आपका इंटरेस्ट अगर इसमें है तो ये फील्ड आप चेंज करके मतलब इसमें भी आ सकते हो। बट ये, ये जो जॉब रहेंगे stock market की, ये हाई लेवल के जॉब इसको हम बोल सकते हैं। इसमें सैलरी अच्छी खासी होती है, इसमें investment banker, fund manager, research analyst अच्छा खासा पैसा कमाते हैं। ये लोग महीने का लाखों रुपए कमाते हैं, इतनी इनकी सैलरी होती है, इंसेंटिव इसके अलावा इन्हें अलग से मिलता है। तो दोस्तों इस तरीके से आप stock market में अपने करियर की शुरुआत कर सकते हो। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है सच में तो इस वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो को और भी अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। This is Imran Sheikh signing off.